जय हिंद। आज के हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ है एक रिटायर्ड सोल्जर, स्कॉलर हैं इकोनॉमिक्स के साथ साथ जिनकी Dogra culture पे पैनी नज़र भी रहती है, जैसे Dogra culture, डोगरा हिस्ट्री और डोगरा आइडेंटिटी पर। Pankaj khajuria जी, सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद।
Dogra culture एक बहुत ही प्यारा कल्चर है जिसकी बहुत अच्छी हिस्ट्री है। Dogra culture देश विदेश के साथ ख्यात है। पंकज जी, अगर हम आपसे बात करें, आपका रुझान कैसे हुआ, क्योंकि एक आप आर्मी के कंसर्न की बैकग्राउंड है और Dogra culture के लिए आपका कैसे आना हुआ, और साथ साथ में आप तो इकोनॉमिक्स में भी स्कॉलर हैं।
देखिए, ये बहुत ही अच्छा सवाल पूछा आपने कि मेरा Dogra culture या आइडेंटिटी की तरफ, इतिहास की तरफ रुझान कैसे हुआ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, Jammu is a land of Dogras, जहाँ पे डोगरे रहते हैं। बट जो जम्मू है, it belongs within the two extreme cultured societies, चाहे वो हमारे राइट साइड में पंजाबीज़ हों या हमारे लेफ्ट साइड में कश्मीरीज़ हों। तो जब हम स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में थे, तो मैं ही नहीं, हमारे साथ के जो तमाम लोग थे, तमाम लड़के थे, वो इस चीज़ से बड़े ही विचार नहीं रखते थे कि क्यों हमारे पास जो एक्सट्रीम कल्चर है कश्मीरियों का या पंजाबीज़ का, तो हमारे पास जम्मू का लोकल क्या है। तो तब मैंने ये जाना कि कल्चर तो बाद की बात है, हमें तो ये नहीं पता कि हमारा इतिहास क्या है, हमारा भूतपूर्व चीज़ें क्या हैं। तो स्कूल में जब हम पढ़ते हैं उसमें हमें नहीं पढ़ाया जाता कि डोगरा हिस्ट्री क्या है। जब हम स्कूल से बाहर कॉलेज में आते हैं, वहाँ पे हमें कुछ अपने इतिहास के बारे में नहीं पता होता। तो ये जो एक सोच थी कि हम एक्चुअली पहले क्या थे या हमारे पूर्वजों ने पहले क्या किया, तो वो जो सोच है वो रुझान लेके चली गई मुझे डोगरा कल्चर की तरफ, डोगरा हिस्ट्री की तरफ। और जैसे जैसे वो रुझान बढ़ता गया, मैं सवाल लेता गया और सवाल का जब मैं जवाब लेता गया तो वो रुझान अल्टीमेटली बढ़ता गया। और मैं वो लोगों को जब उन चीज़ों के बारे में बताता गया तो अल्टीमेटली एक समय ऐसे आ गया जैसे आज का समय है कि लोगों को थोड़ा सा डोगरा हिस्ट्री के बारे में पता है।
Dogra culture, डोगरा हिस्ट्री पे जिस तरह आपका रुझान बढ़ रहा था, आपकी ये सारा मन की चीज़ें किन किन किताबों को पढ़कर पूरा हुआ कि हमारे यूथ को भी पता चले?
देखिए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है एक। जैसे मैंने कहा कि मैं ही नहीं, मेरे साथ के तमाम जो स्टूडेंट्स थे या मेरे साथी थे, वो हैरान थे कि हमें हमारे इतिहास के बारे में नहीं पता। लेकिन तब मैंने फ़ौज ज्वाइन कर ली, मैं फ़ौज में चला गया और फ़ौज में बड़ा एक मेरा सौभाग्य रहा कि मुझे वहाँ पे लाइब्रेरी का एक्सेस मिला। Because I belongs to army education corps, तो मुझे वहाँ पे एजुकेशन कोर के अंदर लाइब्रेरी का एक्सेस मिला। तो जैसे ही मैं अलग अलग पोस्टिंग में गया तो मेरी एक पोस्टिंग हुई जिसमें मैं नाम लेना चाहूँगा सेकंड फर्स्ट जीआर में, गोरखा राइफल में, जो लगभग डेढ़ सौ साल पुरानी रेजिमेंट थी। और उसमें एक किताब मिली मुझे, the founder of Kashmir by K N Panikkar. तो जो मेरी पहली तलाश थी, जो मतलब ऐसे तो उससे पहले मैंने बड़ी सारी किताबें पढ़ी हैं, लेकिन जो एक पहली किताब जिसे मुझे लगा कि नहीं, this book should be with me, वो थी द फाउंडर ऑफ कश्मीर, महाराजा गुलाब सिंह जी के ऊपर के एन पनिकर जी द्वारा लिखी हुई। तो वो नो डाउट कि अल्टीमेटली मॉडर्न हिस्ट्री थी, क्योंकि पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर हम आज की डेट में हम बात करें, either we talks about Mughal और we talks about Britishers, modern history है। उसी प्रकार से गुलाब सिंह जी के बारे में ही मैंने पढ़ना शुरू किया, जानना शुरू किया, तो वो बड़े सारे सवाल थे जो जवाब मिलते गए। तो जो पहली शुरुआत थी वो उसी किताब से थी, फाउंडर ऑफ कश्मीर से।
यहीं से हुई। जी जी, बहुत बढ़िया। गुलाब सिंह जी की आपने बात की, एक तारीख बहुत ही इम्पॉर्टेंट है सत्रह जून 1822 की, जो अखनूर में कहीं ना कहीं रिलेटेड है, इसके बारे में हमें बताइएगा।
देखिए, सत्रह जून 1822 वो तारीख ही नहीं, वो तो बहुत ही बड़ा एक उत्सव का दिन है डोगरों के लिए, खासकर मेरे हिसाब से, क्योंकि उस दिन एक लड़का जो एक लड़ाकू है, योद्धा है, वो किसी फौज में जाता है और वहाँ पे वो सिपाही बनता है, लेकिन अपनी युद्ध कौशल कार्यक्षमता के बल पे महाराजा रणजीत सिंह जी का दिल जीतता है और वो सोल्जर से देन कमांडर बनता है, अपनी फ़ौज खड़ी करता है। और उनकी फ़ौज ज्वाइन करने के बाद उनके जो महाराजा रणजीत सिंह थे लाहौर दरबार के, वो कश्मीर, रजौरी, जलंधर, पेशावर, सिंध, मुल्तान, सात लड़ाइयों के बाद जीतने में सफल होते हैं। तो अल्टीमेटली एक तरफ महाराजा रणजीत सिंह की भी जो जागीर थी, जहाँ इलाका था, बढ़ रहा था, लेकिन इसके साथ साथ गुलाब सिंह जी का भी जागीर जो बढ़ रही थी। और 17 जून 1822 एक ऐसा दिन है जिस दिन उनके महाराजा महाराजा रणजीत सिंह जी ने कमांडर, मिलिट्री कमांडर गुलाब सिंह को राज तिलक किया जियो पोता घाट अखनूर में। और बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि उन्होंने राज तिलक जब किया तो हम अक्सर राज तिलक नीचे से ऊपर करते हैं, कोई भी तिलक लगाते हैं नीचे से ऊपर, लेकिन उन्होंने ऊपर से नीचे लगाया। तो जब वहाँ पे बैठे हुए पंडित जी थे, उन्होंने कहा कि महाराजा साहब आपने तो ऊपर से नीचे तिलक लगाया है। तो उन्होंने कहा ये मैं एक बीज बो रहा हूँ धरती के अंदर, ताकि इसकी जड़ें दूर तक फैलें और इनका वंश, रॉयल फैमिली महाराजा गुलाब सिंह जी का वंश इस धरती की और इस लोगों की युगों युगों तक सेवा करते रहें। तो वो जो 17 जून 1822 की घटना है, मुझे लगता है कि वो बहुत ही गौरवशाली घटना है हम डोगरों के लिए, जहाँ पे एक डोगरा उसका जो महाराजा है वो उसको सम्मानित करता है और उनको एक राजगद्दी पे बिठाते हैं खुद जाके कि उनको सोल्जर से कमांडर, देन कमांडर से राजा ऑफ जम्मू उसका बनाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी घटना है और हमें इस घटना पे प्राउड होना चाहिए और हमें ये चीज़ मालूम होनी चाहिए।
डोमिसाइल लागू हो चुका है जम्मू कश्मीर यूटी में, डोगराओं के लिए कितने फ़ायदेमंद है, आप इस पे क्या विचार रख रहे हैं?
देखिए, डोमिसाइल लागू होना और उसका डोगरों पे इम्पैक्ट होना, ये दो अलग-अलग पहलू हैं। मैं इस पे ज़रूर प्रकाश डालना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि डोमिसाइल लागू करना है, गवर्नमेंट बाहर जो पहले रेस्ट ऑफ इंडिया के जो लोग थे वो यहाँ पे नहीं डोमिसाइल ले सकते थे, जहाँ स्टेट सब्जेक्ट पहले लागू था नहीं ले सकते थे, उनको डोमिसाइल देने की बात कर रही है। अच्छा सवाल है और एक अच्छी सोच है सरकार की, हम इसका स्वागत करते हैं और करना भी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जो आपने डोगरों की बात की है उसमें मैं ज़रूर प्रकाश डालना चाहूँगा, जबकि गवर्नमेंट डोमिसाइल सर्टिफिकेट दे रही है ताकि ये बंदा belongs to Jammu and Kashmir, पिछले 15 साल से ही belongs to Jammu and Kashmir, जहाँ ये 10वीं में या 12वीं में इसने एग्ज़ाम दिए हैं जम्मू एंड कश्मीर से, तो देन गवर्नमेंट उसको डोमिसाइल देगी, ओके। लेकिन जिनके पास ऑलरेडी पुख्ता सबूत हैं, जिनके लोग, जिनके पूर्वज यहाँ की सरहदों की, यहाँ के लोगों की रक्षा करते आए हैं, हम डोगरों की बात कर रहे हैं जिन्होंने जम्मू कश्मीर की सरहदों को रशिया, चाइना, अफगानिस्तान, पाकिस्तान तक खींचा और देन उनसे थ्रेट ले रहे हैं आज भी, तो उन लोगों को भी गवर्नमेंट प्रेशराइज कर रही है कि भैया तुम जाओ लाइन में खड़े हो, डोमिसाइल सर्टिफिकेट लो। मुझे लगता है कि ये बड़ी ही दयनीय सिचुएशन है कि हम, हमें ऐसे प्रेशराइज नहीं करना चाहिए, खासकर उन लोगों को जो यहाँ के स्थानीय निवासी हैं।
आपने डोगरा हिस्ट्री की बात कर ली, वर्तमान के डोगराज हिस्ट्री में जो पुराने डोगराज हैं, अगर हम वर्तमान की बात करें तो जम्मू में टोल प्लाज़ा है, सरोर का टोल प्लाज़ा है, लखनपुर टोल प्लाज़ा भी आने वाला है। किस तरह से आप इस चीज़ों को देख रहे हैं?
देखिए, ये फिर से आपने एक ऐसा सवाल किया है जो हमारे इतिहास और वर्तमान सिचुएशन को पूछता है कि हम अपने आप से पूछ रहे हैं, बताइए हम क्या सही दिशा में हैं? क्या ये जो फैसला है हमारे साथ सही कर रहा है या हमारे खिलाफ होगा? ये मुझे लगता है मैं नहीं, आप नहीं, हर कोई जो लोकल डोगरा है वो इस चीज़ को सोच रहा होगा। बात की आपने टोल प्लाजा की, तो मैं आपको बताऊं एक उदाहरण के साथ। आप घर से चले, आपको विजयपुर में जाना है और आप निकले बिश्नाह से, जहाँ आप निकले बड़ी ब्राह्मणा से, आपने अपने गाड़ी के अंदर 200 रुपये का पेट्रोल डाला क्योंकि आपने जाना है और आना है। रास्ते में टोल प्लाजा आता है, आप वहाँ पे 100 रुपया देते हैं उदाहरण के तौर पे, तो आपका कितना खर्चा हुआ?
सिर्फ आने और जाने का आपका तीन सौ रुपये खर्चा हुआ। तो वो पैसा किसकी पॉकेट से जा रहा है? वो पैसा एक लोकल जो डोगरा है उसकी पॉकेट से जा रहा है। चलो आपने एक जगह टोल प्लाजा लगाया, ठीक है, आप साठ किलोमीटर के अंदर टोल प्लाजा लगा सकते हैं, वो भी हमने मान लिया। लेकिन आप जब लखनपुर से कटरा की तरफ जाते हैं, जहाँ का जो फासला है वो लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर से भी कम है, और उस फासले में लखनपुर, सरोर और बन तीन टोल प्लाजाज आते हैं। तो आप डेढ़ सौ किलोमीटर में अगर तीन टोल प्लाजा लगाते हो, यानी पचास किलोमीटर पे एक टोल प्लाजा लग रहा है। जो वर्तमान की सिचुएशन है, मुझे नहीं पता कि ऐसा कहा जा रहा है कि और भी लगने के आसार हैं और मंदिरों के जो शहर है वो टोल प्लाजा का शहर बनने वाला है।
आपका जो डोगरा यूथ है या आज का यूथ है, जो कहीं ना कहीं, अगर मैं Dogra culture की बात करूं, आज का जो नौजवान है वो Dogra culture से दूर जा रहा है।
देखिए, लोकल जो मेरे डोगरा युवा हैं उनके लिए तो सबसे पहले एक संदेश है कि जो हमारी माँ बोली डोगरी है ओह्दा सम्मान करो और अपने घर च, परिवार च अपने बच्चें गी ओह् सखाओ। क्योंकि इक इसलै दौर चला दा ऐ कि अस आखने आं कि सानूं डोगरी निं आंदी, जां साढ़े बजुर्गें, माता पिता ने, साढ़े बड्डें सानूं डोगरी निं सखाई, that's why we are talking in अंग्रेजी और we are talking in Hindi, क्योंकि उन्होंने हमें नहीं सिखाया। लेकिन मैं सनाना अज्ज दे लोकल जेह्ड़े साढ़े डोगरा यूथ न कि पैह्ला स्टैप लैना कि अपने परिवार च, अपने सगे संबंधियें च डोगरी च मां बोली कन्नै गल्लबात करनी। क्योंकि कल ही एह् होना, अगर अज्ज इस दी डेट च अस नेईं करगे ते अज्ज तक ते अस आखने सानूं कुसै ने सखाई निं ऐ डोगरी, लेकिन कल ही एह् होना असें आखना डोगरी ते बची निं। अज्ज दी डेट च साढ़े कोल डोगरी बची दी ऐ, फार फ्लंग्स एरियाज, दूर दराज इलाके च उत्थै डोगरी बोली जंदी ऐ और बड़े अच्छे तरीके कन्नै, और डोगरी दा बड़ा अच्छा रुतबा उत्थै। बस सानूं इक जरूरत ऐ उस रुतबे गी बापस आह्नने दा, उस रुतबे गी बापस शैह्रें च आह्नने दा, उस रुतबे गी बापस अपने लोकें दे बिच आह्नने दा जेह्ड़े इन्फ्लुएंस करदे न। पैह्ला स्टैप। दूआ स्टैप, अपने कल्चर कन्नै, अपनी हिस्ट्री कन्नै, अपनी आइडेंटिटी कन्नै जुड़े र'वो, कोशिश करते रहो अलग अलग चीज़ें जानने की, अपने हिस्ट्री के बारे में, अपने कल्चर के बारे में। आपको अपनी डेवलपमेंट चाहिए ही, लेकिन ये सारी चीज़ें एक साथ यूनाइट होके हो सकती हैं। तो एक दूसरे की मदद करें और हमेशा अपने आप को तत्पर रखें राष्ट्र सेवा के लिए और लोक सेवा के लिए। यही मेरा मैसेज है मेरे युवाओं के लिए।
अगर डोगरी दी गल्ल करचै ते अगर अस डोगरी नेईं बोलगे ते एह् मुक्की जानी ऐ, ते इसी नेईं मकाना चाहिदा मिगी लग्गा दा। धन्यवाद पंकज जी, आप हमारे साथ जुड़े, अपने विचार रखे।
धन्यवाद आपका, आपने मुझे अपने चैनल पे बुलाया और मुझे मौका दिया कि मैं अपने युवाओं को अपने इतिहास के बारे में कुछ बता सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद।